Namaskar Doston, Nitya sadhana में आपका स्वागत है। तो आज हम चर्चा करेंगे कि सूर्य ग्रहण, इस साल का सूर्य ग्रहण कब पड़ रहा है। तो दोस्तों, इस साल का पहला सूर्य ग्रहण 10 जून 2021 दिन गुरुवार को पड़ रहा है। यह इस साल का पहला सूर्य ग्रहण है। वैज्ञानिक दृष्टि से सूर्य ग्रहण या चंद्र ग्रहण एक भौगोलिक घटना होती है। दोस्तों, वहीं ज्योतिष शास्त्र के अनुसार अगर हम देखते हैं तो ज्योतिष शास्त्र के अनुसार सूर्य ग्रहण या चंद्र ग्रहण जब भी पड़ता है तो हमारे जीवन पर इसका शुभ या अशुभ परिणाम जरूर देखने को मिलता है। दोस्तों, यह 10 जून 2021 दिन गुरुवार को इस साल का ग्रहण लगेगा। सूर्य ग्रहण इस साल ज्येष्ठ माह के कृष्ण पक्ष के अमावस्या तिथि को पड़ रहा है। यह ग्रहण दोपहर एक बजकर बयालीस मिनट से शुरू होकर के शाम छः बजकर इकतालीस मिनट तक रहेगा। फिर से आपको बताना चाहूँगा, इस साल का ग्रहण 10 जून 2021 दिन गुरुवार को लगेगा और यह दोपहर के एक बजकर बयालीस मिनट से शुरू होकर के शाम को छः बजकर इकतालीस मिनट तक रहेगा। तो दोस्तों, भारत में यह ग्रहण आंशिक रूप से ही दिखेगा। सूर्य ग्रहण का प्रभाव दोस्तों सभी राशियों पर पड़ता है। जो भी हमारी राशियां हैं, यह सूर्य ग्रहण का प्रभाव सबके पर पड़ता है। भारत में यह नौ के बराबर दिखेगा। भारत में यह आंशिक सूर्य ग्रहण है। दोस्तों, सूर्य ग्रहण उत्तरी अमेरिका उत-, के उत्तरी भाग में, यूरोप और एशिया में आंशिक रूप से दिखेगा, जबकि उत्तरी कनाडा, ग्रीनलैंड, अटलांटिक महासागर और रूस में पूर्ण रूप से दिखेगा। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार सूतक काल की गणना 12 घंटे पहले से की जाती है। दोस्तों, सूतक काल में कोई भी शुभ काम नहीं किया जाता है। ब्रह्मचर्य का पालन करना चाहिए। इस समय मंदिर के द्वार भी बंद रहते हैं। दोस्तों, सूतक काल में केवल भगवान का नाम लें। सूतक काल में न भोजन बनाने और न ही करने का विधान है। न ही भोजन बनाना चाहिए, न ही करना चाहिए। दोस्तों, सूतक काल में केवल आप भगवान का नाम लें, प्रभु का नाम लें। सूतक काल में गर्भवती महिलाएं घर से बाहर न निकलें। ग्रहण काल में गर्भवती महिलाएं डरें न, भगवान का स्मरण करें। दोस्तों, ग्रहण काल में राहु केतु अधिक सक्रिय हो, होने के कारण अपने जीवन पर कई तरह के कठिनाइयों और परेशानियां का सामना करना पड़ जाता है। सूतक काल भारत में मान्य नहीं होगा। दोस्तों, सूतक काल में केवल भजन, भगवान का स्मरण करना चाहिए। इस समय गायत्री मंत्र पढ़ें, राम रक्षा स्तोत्र का पाठ कर सकते हैं, सूर्य का कोई भी मंत्र आप जप सकते हैं। ग्रहण के बाद अनाज दान करें, कुछ पैसे दान करें, यहाँ तक कि गाय दान करने का भी परिधान शास्त्र में बताया गया है। ग्रहण का दिया हुआ दान अक्षय होता है, सभी रोग दोष से मुक्ति मिलती है। इस दिन दोस्तों ध्यान दें, इसी दिन जिस दिन सूर्य ग्रहण है, इसी दिन वट सावित्री व्रत है, सूर्य ग्रहण भी है और शनि जयंती भी इसी दिन मनाया जाता है। तो इस दिन आप शनि देव की भी पूजा कर सकते हैं। पीपल वृक्ष के नीचे आप पूजा करें, दीपक जलाएं, परिक्रमा करें, जल अर्पित करें। दोस्तों शनि भगवान की पूजा करें। दोस्तों पीपल वृक्ष में देवी देवताओं के साथ साथ हमारे पितरों का भी वास होता है। शनि देव को भी पीपल वृक्ष में ही शनि देव की पूजा होती है। तो दोस्तों इस दिन आप शनि देव की पूजा करें, पीपल वृक्ष की पूजा करें। दोस्तों तो मिलते हैं कुछ ऐसी ही ज्ञानवर्धक वीडियो के साथ। धन्यवाद।